तो वीडियो मिल आज तक बने रहना को वीडियो में पसंद आए तो एक लाइक जरूर करना तो दोस्तों सबसे पहले बात करें इसके लुक्स और डिजाइन की तो आपको बता दें आने वाली नेक्स जेनरेशन इनोवा क्रेश्टा 2020 में आपको बैक साइड में कुछ कर्फ देखने को मिलेंगे साथ में कुछ कोस्मेटिक चेंजिस के साथ अपडेट की जाएगी तो दोस्तों सबसे पहले बात करें इसके फ्रंट की तो फ्रंट में आपको डूल पैनल वाली ग्रिल देखने को मिलेगी जिसमें टोईटा का लोगो इंसर्ट किया गया है साथ में शार्प LED हेड लेंप्स देखने को मिलेंगे नीचे की तरफ बड़े से इंडिकेटर के साथ में फोग लेंप्स को भी इंसर्ट किया गया है फ्रंट पंपर एक ब्रीफियर लुक देता है ओवरॉल नेक्स जेनरेशन इनोवा क्रेश्टा को आप कह सकते हैं कि इसमें वाकई एक नयापन है दोस्तों बात करें इसके इंटिरियर और फीचर्स की तो आपको बता दे पैसेंजर कमफर्ट के लिए इसमें कुछ कॉस्माटिक चेंजिस देखने को मिलेंगे जैसे की प्रीमियम वुड फिनिश इंटिरियर पैनल देखने को मिलेगा और कुछ एड़बान्स फीचर्स के साथ लेस किया गया है सामने की तरफ एक बड़ा सा आठ इंच का टच स्क्रेन इन्फोर्टेन्मेंट सिस्टम देखने को मिलेगा जो की Android Auto और Apple CarPlay को सपोर्ट करेगा दोस्तों Next Generation Innova Crysta में AdBlue Technology का यूज किया गया है साथ में ही Vehicle Stability Control, Heel Assist Control और Emergency Brick Signal जैसे फीचर्स के साथ लेस किया गया है ये सभी फीचर्स स्टेंडर्ड वेरियंट से ही देखने को मिलेंगे दोस्तों बात करें इसके इंजनर और Power की तो आपको बता दे Next Generation Innova Crysta में 2.4 लीटर वाला टर्बो कुल डीजन इंजन देखने को मिलेगा जो की 6-speed manual transmission और automatic gearbox के साथ less होगा दोस्तों फाइनली बात करें इसके प्राइज और launch date की तो आपको बता दे Next Generation Innova Crysta का एक शोरूम प्राइज 16 लाग रूपी से लेके 24 लाग रूपी तक जाएगा और इसकी launch date end of 2020 होगी में भी 21 देखने को मिले जिया दोस्तों तो आने वाली Next Generation Innova Crysta आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके पता सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो पासन दाया हो तो एक लाइक ज़रूर करना और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मिलते हैं सेगर वीडियो साथ तब तक के लिए गुडबाई